This is an IndiPodcaster production.
स्तुति अपनी बात मनवाने के लिए मेरे पास आ गई। माँ, आपको भी लाल वाला ही रंग पसंद है ना? मैंने हाँ में सिर हिलाया तो तुरंत मेरे गले से लिपटते हुए प्यार से बोली, आप और मैं बिल्कुल एक से ही हैं माँ। मुझे बहुत प्यार आया उस पर, लेकिन मैं मुस्कुराकर रह गई। मैंने ओजस को देखा जो बिल्कुल अरविंद सा लग रहा था। माँ, बोलिए ना। स्तुति की आवाज़ से मेरी तंद्रा टूटी। मैंने ओजस को समझाते हुए कहा, अरे सुर्ख लाल रंग में कितनी सुंदर लगेगी स्तुति, और दुल्हन पर तो लाल रंग ही खिलता है। तो लाल रंग से ही शादी कर ले आपकी ये लाडली। ओजस बेरुखी से बोला तो स्तुति की गहरी खूबसूरत आँखों में मोटे मोटे आँसू भर आए। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफ़र शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Kahani Jaani Anjaani आपके लिए ले आए हैं एक जानी और एक अनजानी आवाज़। जानी आवाज़ यानी मेरी और अनजानी आवाज़ पल्लवी अमित जी की, जिनकी कहानी दोहराव हम आज पढ़ने वाले हैं। जैसा कि हमारा वादा है कि हम आपको समय समय पर कहानी के पीछे छिपे लेखकों से मिलवाते रहेंगे, बस उसी सफ़र को कायम रखते हुए मिलेंगे पल्लवी अमित जी से। पल्लवी अमित जी होम मेकर हैं और उनका लखनऊ में जन्म हुआ। फ़िलहाल आगरा में रहती हैं। शास्त्रीय गायन, पेंटिंग, कुकिंग, बागबानी और लिखना उनका शौक है। इन्होंने कॉलेज के समय से ही लिखना शुरू कर दिया था। कई प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में कविताएँ, कहानी छप चुकी हैं। आकाशवाणी में भी इनकी कहानियों और कविताओं का प्रसारण होता रहता है। तो दोस्तों, आज की कहानी है दोहराव। ज़िंदगी में कई मोड़ आते हैं जहाँ हम किसी और की ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी का अक्स देखते हैं, और जब एक माँ अपनी बहू में अपना अक्स देखती है तो उन पर क्या बीतती है, वो क्या कदम उठाएँगी ताकि उनकी कहानी ना दोहराए, ये जानने के लिए सुनते रहिए आज का एपिसोड। वैसे आज की कहानी खास इसलिए भी है क्योंकि ये कहानी आपको और कहीं भी सुनने को नहीं मिलेगी। अनकही कहानियाँ 2021 प्रतियोगिता में दोहराव को स्पेशल मेंशन मिला था। हालाँकि तब इस कहानी का नाम था नखरीली नींद। अगर आप सोच रहे हैं कि कहानी का शीर्षक क्यों बदला तो सुनते रहिए। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफर।
Dohrav, Pallavi Amit. नींद के अपने अलग ही नखरे हैं। जब आ गई तो सपनों के हिंडोले में चाँद की सैर करा लाती है और गर न आए तो अतीत के गलियारों में घुमा के न जाने भूतकाल के किस चौराहे पर छोड़ आए। यूँ तो मेरी नींद कई सालों पहले ही नखरीली हो गई थी, पर उम्र की चांदी जैसे जैसे बालों में बढ़ रही है, इसके नखरे भी बढ़ते जा रहे हैं। पहले जब कभी मन उदास होता था तो ही नहीं आती थी, पर आजकल तो खुशी हो, गम हो, सफ़र हो, मेहमान आए हो या वगैरह वगैरह, बस ये नखरे दिखाने के बहाने ढूंढा करती है और मैं उसे मनाने के तरीके। पर आज तो रात चढ़ने के साथ ही जैसे पता था मुझे कि ये नहीं आएगी तो मैंने खुशामद भी नहीं की। कानों में स्तुति की मीठी सी आवाज़ और खनकती हुई हँसी गूंज रही थी। आप और मैं बिल्कुल एक से ही हैं माँ। <laughs> कहकर वो प्यारी सी लड़की खूब ज़ोर से हँसी, पर मेरे दिल में पता नहीं क्या क्या बीत गया। तब से मन परेशान है। स्तुति यानी मेरे ओजस की पसंद, और अब मेरी भी। लगभग छह महीने पहले ओजस ने मुझे और अरविंद को मिलवाया था स्तुति से। बिल्कुल अपने नाम की तरह ईश्वर की प्रार्थना सी, पवित्र, सुंदर और बहुत ध्यान रखने वाली। सेंसिटिव इतनी कि बिना कहे ही सारी तकलीफें आँखों से पढ़ लेती। कितनी जल्दी मेरे दिल में उतर गई। सच, ऐसी ही लड़की चाहिए थी मुझे अपने बेटे के लिए। बस जल्दी से उसे बहू बनाकर घर ले आना चाहती थी। उसके घर वालों को ओजस पसंद आ गया था और हमें स्तुति। बस फटाफट शादी की डेट्स भी फाइनल हो गई। अब तैयारी चल रही थी। बहुत अरमान थे जो पूरे करने थे। अकेला बेटा वो भी इतनी बड़ी मल्टीनेशनल में सीनियर पद पर है। बहू के लिए ढेर सारी शॉपिंग करनी थी। इसलिए कई दिनों से हम चारों मतलब अरविंद, मैं, ओजस और स्तुति, साड़ी, गहने इत्यादि की खरीदारी के लिए साथ साथ मार्केट घूम रहे थे। यूँ तो पहले भी मैंने कई बार ओजस और स्तुति को साथ साथ देखा था और हर बार नज़र उतारने का दिल चाहा था मेरा। पर अब जब पूरा दिन दोनों को साथ देखती तो कई बार ओजस चिड़चिड़ाता हुआ सा दिखता और स्तुति हर बार उसे मनाती हुई मनुहार करके उसे खुश करती हुई। आज भी कुछ ऐसा ही था। दरअसल लहंगे के रंग पर बात अटक गई। ओजस को हल्के और सटल कलर पसंद थे और स्तुति को ब्राइट चटकीले रंग। तो ओजस को लाइट वाइन कलर का लहंगा पसंद आया और स्तुति को सुर्ख लाल रंग का। ओजस मान ही नहीं रहा था और स्तुति किसी छोटी बच्ची सी मनुहार कर रही थी। ओजस का कहना था कि अभी तुम्हें पसंद आ रहा है, पर इतना कॉमन है कि पूरी शादी की तस्वीरें खराब हो जाएँगी और तब तुम पछताओगी। स्तुति अपनी बात मनवाने के लिए मेरे पास आ गई। माँ, आपको भी लाल वाला ही रंग पसंद है ना? मैंने हाँ में सिर हिलाया तो तुरंत मेरे गले से लिपटते हुए प्यार से बोली, आप और मैं बिल्कुल एक से ही हैं माँ। मुझे बहुत प्यार आया उस पर, लेकिन मैं मुस्कुराकर रह गई। मैंने ओजस को देखा जो बिल्कुल अरविंद सा लग रहा था।
माँ, बोलिए ना। स्तुति की आवाज़ से मेरी तंद्रा टूटी। मैंने ओजस को समझाते हुए कहा, अरे सुर्ख लाल रंग में कितनी सुंदर लगेगी स्तुति, और दुल्हन पर तो लाल रंग ही खिलता है। तो लाल रंग से ही शादी कर ले आपकी ये लाडली। ओजस बेरुखी से बोला तो स्तुति की गहरी खूबसूरत आँखों में मोटे मोटे आँसू भर आए। ओजस पर कोई असर नहीं हुआ। अंत में स्तुति ने ओजस की पसंद को ही फाइनल किया। घर आकर भी मन उचटा हुआ था। नींद आ नहीं रही थी। बस वही लाल लहंगा आँखों के सामने घूम रहा था और स्तुति की खूबसूरत आँखों में आँसू। माँ, आप और मैं बिल्कुल एक से ही हैं। स्तुति की आवाज़ कानों में और तेज होती जा रही थी। मैं यादों की उंगली पकड़े अपने जीवन की न जाने कितनी गलियों से होते हुए बहुत साल पीछे चली गई, जहाँ मैं खुद दुल्हन बनी अरविंद का हाथ थामकर महावर वाले पैरों से चावल का कलश गिराकर इस घर में प्रवेश कर रही थी। सब रिश्तेदार हमारी जोड़ी की तारीफ़ करते न थक रहे थे। इस बीच माताजी यानी अरविंद की माँ ने बड़े प्यार से गले लगाकर अपने पुश्तैनी कंगन मेरे हाथों में पहनाए और बोली, मेघा, तुम बहुत समझदार हो, इसलिए मैंने तुम्हें अपने अरविंद के लिए चुना है। मेरा बेटा दिल का बहुत अच्छा है, बस गुस्सा थोड़ा तेज है उसका, थोड़ा जिद्दी हो गया है, पर मुझे पूरा यकीन है कि तुम उसे संभाल लोगी। आज मैं अपने लाडले को तुम्हारे हवाले करके निश्चिंत हो गई हूँ। उनकी बात की गहराई उस समय मुझे समझ नहीं आई। शुरू का एक महीना तो यूँ ही घूमने फिरने और प्यार मनुहार में बीत गया। फिर धीरे धीरे ज़िंदगी अपनी रफ्तार लेने लगी तो समझ आया कि माताजी उस दिन क्या समझाना चाहती थी। अरविंद बहुत प्यार करने वाले पति थे, पर गुस्सा इतना कि जब गुस्सा चढ़ जाता तो उन्हें कुछ समझ नहीं आता। जरा जरा सी बात पर सामान पटक देते, खाने की थाली, चाय का कप कुछ भी फेंक देते। छोटी छोटी बातों पर उन्हें इतना गुस्सा आ जाता कि समझ ही नहीं आता कैसे हैंडल करूँ। और जब शोर शराबा होता तो माताजी भी मुझे भला बुरा कहती, अरे जब पता है कि उसे गुस्सा जल्दी आता है तो क्या ज़रूरत थी उसे गुस्सा दिलाने की? या फिर अरे वो गुस्सा हो जाता है तो तुम ही शांत हो लो, पति की दो बातें सुन लोगी तो छोटी नहीं हो जाओगी। मुझे समझ नहीं आता कि क्या करूँ या मेरी गलती क्या है। सारा दिन बस इसी डर में बीतता कि कहीं कोई गलती ना हो जाए। माताजी से मदद की उम्मीद करती तो वो उल्टा मेरी गलती बताकर मुझे ही नीचा दिखाती। मैं रो कर रह जाती। ज़िंदगी रेत सी मेरी मुट्ठी से फिसलती जा रही थी। अरविंद मुझसे और मैं अरविंद से प्यार तो करने लगे थे। शायद अरेंज मैरिज की यही खूबसूरती है कि इसमें रहने पर प्यार तो हो ही जाता है।
हाँ, उस प्यार में पसंद भी शामिल है या नहीं, ये उस शादी की सफलता तय करता है। मेरे लिए अरविंद के साथ रहना दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा था, पर विदाई के समय माँ ने पल्लू में बांधकर जो संस्कार दिए थे, वो शादी को तोड़ने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। फिर मायके वापस जाकर अपने माँ पापा को बुढ़ापे में दुख देना भी नहीं चाहती थी। कई बार खुदकुशी करने की भी सोची, पर इतनी बुजदिली मेरी आत्मा को मंजूर नहीं थी। ज़िंदगी यूँ ही घसीट रही थी कि ओजस हमारी ज़िंदगी में आ गया। मैंने ओजस को जीवन का ध्येय बना लिया था। अब अरविंद के गुस्से या माताजी की बातों का ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता था मेरे दिलो दिमाग पर। धीरे धीरे मुश्किलों से समझौता करना सीख लिया था मैंने। ओजस बड़ा होने लगा। मैं कोशिश करती कि अरविंद के गुस्से की परछाई भी ओजस पर ना पड़े। घर का माहौल अच्छा रहे, इसके लिए मैं हर तरह का प्रयास करती। मैंने मन ही मन ठान लिया था कि ओजस पर इस सब का कोई असर नहीं पड़ने दूँगी। अब ज़िंदगी दो हिस्से में बढ़ गई थी। एक में अरविंद उनका गुस्सा और मैं, दूसरी में ओजस और मेरी प्यारी सी दुनिया। मैंने ओजस को बेहतरीन इंसान बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। ओजस अपनी माँ का बेटा था। कोई भी दिक्कत, परेशानी सब कुछ अच्छे से मुस्कुराते हुए हैंडल करता या फिर मेरे साथ शेयर करता। अब बड़ा हो गया था वो। कई बार अरविंद की हल्की सी परछाई उसके व्यक्तित्व में झांक जाती तो मेरा मन घबरा जाता, पर हर बार वहम समझकर नजरअंदाज कर दिया मैंने। अब उसे बाहर जाना था, पढ़ने और अपनी दुनिया तलाशने। ओजस के जाने से घर फिर वीरान सा हो गया। वही सुबह शाम की उबाऊ ज़िंदगी। पर वक्त की सबसे खूबसूरत बात यही है कि अच्छा हो या बुरा, वो बीत ही जाता है। ओजस भी लौट आया और लाया अपने साथ बेहतरीन नौकरी और प्यारी सी स्तुति। दोनों ही हमें बेहद पसंद आए, पर कुछ ऐसा भी था जो मुझे डरा गया। वो था उसके व्यक्तित्व में शामिल अरविंद की छाप। हाँ, थोड़ी सी बात पर गुस्साना और चिड़चिड़ाना काफ़ी कुछ अरविंद की तरह। मैं हतप्रभ थी। सारी उम्र मैंने यही कोशिश की कि ओजस में अरविंद शामिल न हो जाए, पर पता नहीं कैसे हुआ ये। क्या इसी को विरासत कहते हैं? क्या पिता का व्यक्तित्व बेटे में आना इतना स्वाभाविक है जितना उनके डीएनए का मिलना? मेरी आँखों के सामने सब गड़बड़ होने लग गया था। माताजी मेरे सामने ज़ोर ज़ोर से हंस रही थी। मैं अपनी कोशिश जारी रखे हुए थी कि ओजस के व्यवहार में आए इस परिवर्तन को सुधार दूँ, अपने बेटे को उसी हँसते मुस्कुराते हुए नौजवान में बदल दूँ। पर कुछ बोलते ही जैसे वो उल्टा ही समझता, चिड़चिड़ा जाता। मैं हारने लगी। मुझे लगा कि मेरा बेटा एक पुरुष में तब्दील हो गया है, ऐसा पुरुष जो सिर्फ़ अरविंद का वंश मात्र है। अब माँ बेटे के बीच एक पुरुष आ गया है।
शायद ऐसा होता है, एक उम्र बीतने पर बच्चे बेटा और बेटी से हटकर पुरुष और स्त्री में तब्दील हो जाते हैं और तब उनका व्यक्तित्व बेटे और बेटी के खोल से निकलकर अपना असल रूप धारण कर लेता है। एक माँ के लिए भले ही बच्चे हमेशा छोटे रहते हैं, पर ऐसा होता नहीं है। तो ओजस भी अब मेरी बात काटने लगा। कई बार चिड़चिड़ा कर कुछ ऐसा कह देता कि मेरा मन छिल जाता। किसी तरह मन सहेज कर उसे सिलकर रफू करती, पर अब ये रोज का ही सिलसिला हो गया था। फिर ओजस ने स्तुति से मिलवाया तो लगा कि ये भोली प्यारी सी समझदार लड़की मेरे बेटे को संभाल लेगी। पर आज स्तुति की मासूम सी बात अभी भी मन में फांस सी चुभी हुई है कहीं। वो सच में बिल्कुल मेरे जैसी ही है। तो मैं भी स्वार्थी हो रही हूँ क्या? यही सब सोचते पूरी रात बीत गई। सुबह आईने के सामने खड़ी हुई तो अपनी शक्ल में माताजी दिखाई दी। उसी क्षण मन ही मन कुछ फैसला कर लिया। फोन उठाकर स्तुति को कॉफी शॉप में मिलने का मैसेज कर दिया। मैं खुद को माताजी बनने नहीं दे सकती थी। कॉफी शॉप में हम दोनों आमने सामने थे। वो मेरा हाथ थाम कर बैठी थी। आँसू हम दोनों की आँखों में थे। माँ, आप मेरा साथ हमेशा देंगी ना? उसने धीरे से पूछा। मैंने हाँ में सर हिला दिया। तो ठीक है, फिर मैं हर मुश्किल के लिए तैयार हूँ, वो चहकते हुए बोली। अब मेरे दिल से बोझ जरा कम हो गया। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसे लेकर चल दी। उसकी पसंद के लहंगे का ऑर्डर देने। उस पर तो सुर्ख लाल रंग ही ज़्यादा जचेगा। हाँ। तो अभी जो आपने कहानी सुनी वो थी दोहराव। जी हाँ, ये अनकही कहानी प्रतियोगिता की चुनी हुई कहानियों में से एक थी और मजे की बात यह है कि कहानी आपको पसंद आई तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन आगे जो होने वाला है उससे आपको और भी ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि हमारे साथ जुड़ी है कहानी की लेखिका पल्लवी अमित जी। पल्लवी जी, आपका बहुत ही स्वागत है कहानी जानी अनजानी के इस मंच पर।
Thank you so much Piyush ji, नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद मेरी कहानी को इस प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए।
कोई दिक्कत नहीं, इसमें तो सारी खुशी हमारी है, क्योंकि हमें कहानी तो सुनने को मिलती है, वो भी इतनी प्यारी प्यारी कहानी, साथ में आपसे बातें करने का मौका मिलता है, कहानी के बारे में, कहानी के पीछे की कहानी जानने का मौका मिलता है, तो इसमें पूरी खुशी हमारी है। तो चलिए शुरू करते हैं शुरू से कि इस कहानी का ख्याल आपको कैसे आया? इसमें बहुत ही जो किरदार है, जो मुझे लगा कि बहुत ही जाने पहचाने किरदार है, हम इनसे मिल चुके हैं जब कहानी सुनते हैं या पढ़ते हैं, ऐसा लगता है। तो आपने ये कहानी क्यों चुनी, ये कहानी का ख्याल आया कहाँ से?
पीयूष जी, अ, मेरी ज्यादातर कहानियाँ ऐसी ही होती हैं, मुझे लगता है मैं कहानी नहीं जिंदगी लिखती हूँ।
हम्म,
ये जो ख्याल आया, ये एक बच्चे, अ, बच्चा मतलब मेरे बेटे की एज का एक बच्चा था जिसकी पर्सनालिटी को मैंने चेंज होते हुए देखा।
हम्म, हम्म।
तो उस बच्चे को देख के मुझे ऐसा लगा कि हर बच्चा या बच्ची एक पुरुष और स्त्री में तब्दील हो जाता है जैसे ही शादी होती है।
हम्म।
मतलब जो उसका कैरेक्टर है, जैसे ही शादी होती है कोई भी बेटा या बेटी, वो अचानक से उसके अंदर पता नहीं कैसी तब्दीलियां आ जाती है, शायद हमारे अंदर भी आई होंगी, हमने उस समय नहीं नोटिस किया, लेकिन अब ये नई उम्र के बच्चों में हमने ये चीज नोटिस की।
हम्म।
और एक बच्चा था जिसको मैंने ये बहुत, जिसको करीब से जाना, जिसको मैंने देखा कि ये काफी चेंज आता है, वो बच्चा जो माँ का बेटा था वो अचानक से एकदम एक अलग पुरुष बन के तैयार हो गया। तो ये कहानी वहीं से मेरे दिमाग में जन्म ली और पता नहीं कैसे क्यों लिखा मैंने, लेकिन जब ये कहानी मैंने लिखी तो मैं एक अलग फेज में थी, मुझे रात में नींद नहीं आती थी, तो वो रात में मैं जगते जगते कुछ भी सोचती रहती थी, तो वो बच्चा मेरे दिमाग में घूमता रहता था।
हम्म। अच्छा।
उसको मैं उस, उस टाइम पोस्टिंग पे वो पास में रहते थे लोग, वो फैमिली हमारे घर के बहुत पास होती थी, मतलब उसको चेंज होते हुए हम देख रहे थे। तो वो रात में जैसे नींद नहीं आती तो लगता था कि वो बच्चा मेरे दिमाग में, जहन में कहीं घूम रहा है, और बस वहीं से इस कहानी ने मेरे दिमाग में जन्म लिया और फिर बस वो धीरे धीरे कैसे वो कागज पे आ गई बस।
बहुत खूब। तो इस कहानी का नाम जैसा कि आप जानते हैं दोहराव है, लेकिन असल में इस कहानी का नाम कुछ और ही रखा गया था पहले। जैसा कि पल्लवी जी ने कहा उन्हें नींद नहीं आ रही थी, तो कहानी का नाम पहले नखरीली नींद रखा गया था और कहानी का नाम क्यों बदला गया इस पर हम चर्चा जरूर करेंगे। तो पल्लवी जी, एक छोटी सी बात जो मैंने नोटिस की जब मैं कहानी पढ़ रहा था वो ये थी कि जैसा आपने कहा कि हर बच्चे में जैसे जैसे वो बड़ा होता है एक बदलाव आता है, लेकिन इस कहानी में माँ की पूरी कोशिश थी कि वो जो बदलाव जब भी आए वो बदलाव ऐसा नहीं हो कि वो अपने पिता जैसा बन जाए, लेकिन उस मामले में, उस बात में वो एकदम असफल रही।
हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
आपको क्या लगता है कि असल जिंदगी में भी क्या ऐसा होता ही है कि भाई कि वो बढ़ते बढ़ते आप कितनी भी कोशिश कर ले वो अपने माता पे अपने पिता पे जाएंगे, कि ये बस इस कहानी तक ही सीमित?
नहीं नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है पीयूष जी।
हम्म।
हालांकि मैंने कभी साइकोलॉजी नहीं पढ़ी है, लेकिन लोगों को पढ़ते जानने का जो एक थोड़ा सा वो है, ऐसा हमेशा नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
देखिए जिंदगी में कुछ हर, हर चीज ब्लैक और व्हाइट नहीं होती है, ग्रे शेड्स भी होते हैं और ज्यादातर ग्रे शेड्स ही होते हैं।
हम्म। हम्म।
ज्यादातर क्या होता है कि चेंजेस आते हैं, चेंजेस बिल्कुल आते हैं। जैसे हम बड़े होते हैं, हमारे अंदर एज के साथ, हमारे अपने एक्सपीरियंस के साथ हम चेंज होते हैं, और जरूरी नहीं है कि हम एकदम अपने पेरेंट्स की तरह ही हो जाएं। जैसे इस कहानी में था वो थोड़ा सा अतिशयोक्ति थी, लेकिन कुछ बातें होती हैं हमारी पर्सनालिटी में, कुछ जो बेसिक ट्रेट्स होते हैं, मेरा अपना मानना है कि वो कभी चेंज नहीं होते, और वो हो सकता है बचपन में ना दिखाई दे, लेकिन एक एज के बाद जब हम धीरे-धीरे अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर लेते हैं तो वो ट्रेट्स निकल के बाहर आ ही जाते हैं।
हम्म। हम्म।
वो बचपन में इंसान कुछ और होता है, लेकिन धीरे-धीरे वो जब एक परिपक्व स्त्री या पुरुष बनता है तो वो ट्रेड्स जो उसके बेसिक ट्रेड्स होते हैं वो निकल के बाहर आते हैं और वो कभी चेंज नहीं होते।
हम्म।
कितनी भी वो इंसान कोशिश कर ले या उसके पेरेंट्स कोशिश कर ले, वो अच्छे हैं तो अच्छे हैं, बुरे हैं तो बुरे हैं, और ग्रे शेड्स तो जीवन में होते ही होते हैं, उनका तो कोई
जरूर, नहीं नहीं बिल्कुल, और शायद मैं भी आपसे पूरी तरह सहमत हूँ इस मामले में कि हम पेरेंट्स जब होते हैं तो फिर हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि बच्चों को सही मार्गदर्शन दें, एक तरीके का इंसान बनाएं, लेकिन मुझे लगता है कि कुछ बातें हमारे हाथ में नहीं भी होती है।
बिल्कुल। हाँ।
एक और जो खास बात मुझे ये लगी कि इसमें जो स्तुति का कैरेक्टर है वो बहुत सबमिसिव है, मतलब कि वो बहुत ही आसानी से वो मान जाती है उसकी बात साड़ी की दुकान पे, क्योंकि वो नहीं मान रहा होता है, अपना मन नहीं होने के बाद में भी वो उसके ही चॉइस के साथ में जाती है।
हाँ।
तो आपने आपने लिखते समय क्या सोचा था कि भाई कि स्तुति के कैरेक्टर को मैं आ, कुछ और अलग भी दिखाऊं, या फिर कोई कोई कारण था इस तरीके से उसे चुनने का?
नहीं, कोई कारण तो बिल्कुल नहीं था। और इस कैरेक्टर को मैंने सिर्फ विजुअलाइज किया है क्योंकि उस आ, मतलब क, कभी ऐसे कैरेक्टर से मैं नहीं मिली हूँ, लेकिन आ, ऐसे कैरेक्टर्स हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब आज का दौर बहुत बदल गया है, लड़कियां बेटियां बहुत आगे आ गई हैं और ज्यादातर बच्चों में, बेटा हो या बेटी, ज्यादातर बच्चों में अपनी बात ऊपर रखने का एक वो आता है ज्यादा, लेकिन फिर भी बच्चे हैं ऐसे सब में से बच्चे भी दिख जाते हैं गाए बघाए हमको।
करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल ये मैंने बिल्कुल ये मेरा विजुअलाइजेशन ही था और मैं चाहती हूँ कि ऐसे बच्चे हों जो इतना निश्चल प्रेम हो जिनके बीच में, जो अब दूसरे की बात को, जब हम सामने वाले की बात को मानेंगे तभी तो सामने वाला हमारी बात को मानेगा ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, मेरे ख्याल से क्योंकि वो प्रेम में थे तो और भी आसान था इस तरीके से रहना। अगर वो अरेंज मैरिज होती तो शायद इतना आसान नहीं होता इस तरीके से, शायद बात ही इस तरीके से नहीं आगे बढ़ती। तो चलिए वापस नाम पे आते हैं। आ, नाम इसका बदला गया। <laughs> आ, इसकी क्या कहानी है?
पीयूष जी, जब मैंने ये कहानी लिखनी शुरू की थी, शायद ये एकमात्र ऐसी कहानी थी जिसका नाम मैंने पहले लिखा और कहानी बाद में लिखनी शुरू की, क्योंकि वो फेज पता नहीं कैसा था मेरी लाइफ में, अजीब सा, मतलब मैं बहुत अकेलापन था, बहुत मेरे हस्बैंड दो तीन पोस्टिंग एक साथ देख रहे थे, बहुत बिजी हो गए थे, बेटा मेरा बाहर रहता था, अकेले हम घर पे कभी कुछ कभी कुछ कर रहे होते थे, तो अ, नींद नहीं आती थी उन दिनों, बहुत मुश्किल था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो लगता था जिंदगी के अलग नखरे चल रहे हैं, नींद के अपने अलग नखरे हैं, पूरी पूरी रात हो जाती है, नींद ही नहीं आती, कुछ भी पढ़ते रहो, कुछ भी देखते रहो, पता नहीं क्या सा हो रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सोचते सोचते ये नखरीली नींद बहुत अच्छा लगा, नखरीली नींद कुछ शीर्षक, तो इस शीर्षक को मैंने आ, सोचा इस पे कुछ लिखा जाए।
शीर्षक। हम्म।
फिर इस पे मैंने जब लिखा तो वो कुछ लंबा सा एक लेख हो गया कि नींद नहीं आती है तो उस पे क्या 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 हो सकता है।
हम्म।
तो लगा ये तो बड़ा बोरिंग सा कुछ है, इसको कोई कितनी देर पढ़ेगा, मतलब ऐसा ना हो कि पढ़ने वाले को ही नींद आ जाए, हमारी नींद नहीं आ रही।
<laughs> हम्म। <laughs> सही बात।
तो, तो उसको एडिट किया, एडिट करके थोड़ा छोटा किया।
हम्म।
फिर उसको लगा अच्छा, उस बीच में ये आ, हमारी कॉलोनी में ये फैमिली रहने आई थी जिनका एक बेटा था जो ऐसे ही 24-25 साल का था और उसका ये उसकी माँ बहुत परेशान रहती थी कि ये तो मतलब अजीब सा बिहेव करने लगा है, जब से ये जॉब करने लगा है तब से ये थोड़ा वियर्ड बिहेव करने लगा है, ये जैसे लगता है मेरा बेटा है ही नहीं, ये चेंज हो गया है एकदम से।
हम्म हम्म
ये बात वो बार बार बोलती थी। तो ये कहानी वहीं से मेरे दिमाग में घुसी कि हालांकि उस बच्चे की तब तक शादी नहीं हुई थी, ना ही तय हुई थी, ना ही हुई थी, लेकिन ये जो प्लॉट आया मेरे दिमाग में ये वहीं से आया कि वो बार बार उस जो वो भाभी थी वो बार बार बोलती थी कि ये लगता है जैसे मेरा बेटा बदल गया है, है ही नहीं मेरा बेटा ये।
हम्म।
तो ये वहां से आया। और फिर ये जो उस समय ये नखरीली नींद मेरे दिमाग में चल रहा था, हमने दोनों को क्लब कर दिया और ये कहानी ने जन्म लिया। वहां से कहानी बन गई। फिर मैंने छोड़ दिया इसको कि चलो ठीक है, बहुत सारी कहानियां मेरे पास लिखी हुई ऐसे पड़ी हैं जिसको आ, पता नहीं वो मेरी डायरी में बहुत सालों से ऐसे ही <laughs> पड़ी हुई है।
हम्म।
तो ये भी उन्हीं में से एक थी। फिर आपकी अनकही कहानियों में जब कहानी भेजनी थी तो मेरे पास नई कहानी लिखने का समय नहीं था, इस समय कुछ डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स मेरी चल रही थी।
हम्म।
तो ये हुआ कि नहीं इसमें तो कहानी भेजनी है, तो उसमें ढूंढा तो ये वाली कहानी हमें लगा कि ये अच्छी है, भेज दो, तो भेज दिए।
हम्म।
तब भी नहीं सोचा कि हाँ इसका नाम और कहानी को हम इसको चेंज कर सकते हैं। फिर ये बाद में जब आया कि हाँ नहीं शीर्षक और कहानी को हम चेंज करना ज्यादा बेहतर होगा, तब दोबारा इस इस पॉइंट पे तब सोचना शुरू किया कि हाँ नींद को ठीक है, नींद को इम्पोर्टेंस देनी चाहिए थी उस टाइम पे, लेकिन कहानी तो अलग ही अलहदा थी एकदम, नींद से एकदम अलहदा चीज थी।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
हालांकि वो दो चीजें मेरी जिंदगी में एक साथ चल रही थी, इसलिए शायद वो क्लब हो गई उस टाइम पे।
हम्म।
और ये तो लेखक मन है, कुछ भी कहीं भी लिख दे कि जिंदगी में कुछ कुछ होता रहता है और हम कहानियां नहीं लिखते, मैं तो मन लिखती हूँ, जिंदगी लिखती हूँ, कुछ भी मिल गया कुछ भी लिख दिया।
बहुत खूब। हम्म।
तो लेखक कहना तो हमको गलत है, बस कुछ भी डायरी उठाते हैं, कुछ भी लिख देते हैं, कहीं कुछ आ गया लिख गया हो गया, बस ऐसा है।
<laughs> बहुत खूब। मैं मुझे मुझे बात आपकी बहुत ही प्यारी लगी कि भाई हम लेखक लोग बस अपने मन की बातें लिख देते हैं और लेख बन जाती है। अ, मेरे ख्याल से इससे इससे हमारे सुनने वालों को और प्रेरणा मिलनी चाहिए कि भाई आप भी अपने मन की बातें लिखते रहिए, बनते बनते कहानी बन जाएगी।
जी जी जी। कहानी बनी जाती है जी।
अच्छा, तो ये तो हो गई कहानी की बातें। पल्लवी जी, अम, वैसे आप कब से लिख रही हैं और अभी आजकल कहाँ हैं आप?
आ, मेरे हस्बैंड गवर्नमेंट सेक्टर में है तो जगह मेरी बदलती रहती है। अभी फ़िलहाल प्रयागराज में है, है हम लोग।
हम्म। अच्छा।
और लि, लिखना पीयूष जी मैंने शुरू किया था कॉलेज में।
अच्छा।
लगभग तीस साल हो गए लिखते लिखते। कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लिखते रहते हैं, कहानियाँ, कविताएँ, बहुत सारा कलेक्शन भी है।
हम्म।
हालाँकि कभी पब्लिश नहीं हुआ मतलब ऐसे मैगजीन्स में कहानियाँ आई हैं मेरी बहुत सारी, लेकिन बुक कभी नहीं पब्लिश हुई है कभी कभी कोशिश नहीं की, लेकिन लिखते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
लिखना शायद ऐसा लगता है कि जब बहुत परेशान हो तब लिख लो, मन थोड़ा सुकून हो जाता है, बहुत खुश हो तब भी लिख लो, तो बस लिखना बहुत अच्छा लगता है इसलिए लिखते हैं।
हम्म।
कोई और बहुत सालों से लिख रहे हैं, बहुत कुछ लिखा है।
बहुत खूब, और हम यही चाहेंगे कि आप यूँ ही लिखते रहिए। Kahani Jaani Anjaani पर हमने पहले भी आपकी एक बहुत ही प्यारी सी कहानी पढ़ी है और हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी हमें यूँ ही आपकी बहुत सारी कहानियाँ पढ़ने का मौका मिले, क्योंकि मुझे पिछली कहानी में भी पढ़ के मैंने शायद आपको यही कहा था कि आपके जो किरदार है, आपके जो टॉपिक्स जो आप उठाती है, वो काफ़ी जाने पहचाने लगते हैं और वो कुछ ऐसे बातों को छू जाते हैं, मन के कुछ ऐसे दारों को छू जाते हैं जो लगता है कि भाई ये तो कोई अपना ही हमसे बात कर रहा है।
जी जी जी। बिल्कुल। जी।
तो आपकी लेख में वो खूबी है और हम तो चाहेंगे ही कि भाई आप लिखते रहिए। तो इसी के साथ पल्लवी जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आज हमारे साथ जुड़ी, इतनी सारी बातें की आपने हमारे साथ, और उम्मीद है कि आगे भी आपसे और बातें करने का मौका मिले।
जी, बहुत अच्छा लगा पीयूष जी, इतना आपने मुझे सुना और मेरी कहानी को चुना, अपने प्रोग्राम में स्थान दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Thanks.
Thank you, thank you. तो कैसा लगा आपको आज का एपिसोड? हमें ईमेल करके बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक जरूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही Apple Podcasts और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। Kahani Jaani Anjaani पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra और एडिटर हैं दीपक हरिहरन। आप सुन रहे थे Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।